तो कैसे हैं आप लोग? तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे ज्ञान के गंगा बहाने वाले चैनल ओरिजिन्स e-Shala पे। और पिछली बार के लेक्चर तक हम टिग, मिग वगैरह वगैरह वेल्डिंग देख चुके हैं, यानी tungsten inert gas welding, metal inert gas welding, उनके एडवांटेज, डिसएडवांटेज, एप्लीकेशन वगैरह वगैरह वगैरह। इस बार जो टॉपिक हम लेने वाले हैं वो सबसे हटके है। क्यों? क्योंकि अभी तक जो भी हम वेल्डिंग कर रहे थे उसमें हम किसी शील्ड, गैस या किसी इलेक्ट्रोड कोटिंग की मदद से अभी तक प्रोटेक्शन दे रहे थे, लेकिन ये प्रोसेस यहां पर हम फ्लक्स का यूज करेंगे, लेकिन कुछ अलग तरीके से। कैसे, चलिए अभी देखते हैं। अब पहले तो इसका नाम ही बड़ा दिलचस्प है, Submerged Arc Welding. तो आर्क तो चलो आपको पता है क्या होता है, वो जो बिजली की चिंगारी आती है वो होता है, लेकिन ये सबमर्ज्ड का क्या ताल्लुक आ गया है इसमें? तो उसका रहस्य है इस प्रोसेस के अंदर कि हर प्रोसेस की तरह यहां पर भी हम हीट आर्क से ही जनरेट कर रहे हैं, और यहां पर जो हमारा इलेक्ट्रोड है वो बेयर कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है, और वर्कपीस के बीच में हम आराम से हीट जनरेट कर रहे हैं आर्क की मदद से। लेकिन यहां पर ये जो हमारा पूरा सेटअप है, यानी आर्क वर्कपीस का कॉन्टेक्ट जो इलेक्ट्रोड के साथ बन रहा है वहां पर ये पूरा एक ग्रेनुलेटेड फ्लक्स के अंदर डूबा हुआ रहेगा। ग्रेनुलेटेड यानी पाउडर फॉर्म में आपका जो फ्लक्स है उसके पूरे लेयर के अंदर डूबा हुआ रहेगा ये पूरा आपका सेटअप, इसलिए इसे Submerged Arc Welding कहा जाता है। सबमर्ज का मतलब डूबा हुआ, वो होती ना आपकी पनडुब्बी जिसे कहते हैं सबमरीन। क्यों सबमरीन बोलते हैं? क्योंकि वो पानी के अंदर, सबमरीन, मरीन के अंदर डूबी हुई रहती है, इसलिए उसे सबमर्ज्ड बोलते हैं। तो यहां पर आपका जो सेटअप है वो फ्लक्स की कोटिंग के अंदर डूबा हुआ है, इसलिए इसे Submerged Arc Welding कहते हैं। यानी आपका आर्क, आपका बेयर इलेक्ट्रोड और जो मॉल्टन पूल बन रहा है वर्कपीस के यहाँ, वो भी ये पूरा एक ग्रेनुलेटेड फ्लक्स यानी पाउडर जाल या जो फ्लक्स है उसकी कोटिंग के अंदर डूबा हुआ रहेगा। और यहां पर जो आपका इलेक्ट्रोड है वो एक ट्यूब के जरिए ऑटोमेटिक फीड दिया जाएगा रोलर्स की मदद से, और इसी वजह से आपका जो स्ट्रक्चर है वेल्डिंग का वो मिग वेल्डिंग की तरह बहुत ही यूनिफॉर्म देखने मिलेगा आपको। और इसका सेटअप आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, जिसके अंदर ये जो पार्ट है हमारा ये नोजल ट्यूब है जिसमें से हमारा पाउडर फ्लक्स गिरता रहता है, और इसके अंदर हमारा कंटिन्यूअस इलेक्ट्रॉन फीड आती है। तो ये दोनों साथ में ही ट्रैवल करते हैं। तो जैसे जैसे पाउडर गिरता रहता है तो उसके अंदर यहाँ पर आपका आर्क जनरेट होकर वेल्डिंग होती रहती है। यहाँ पर इसलिए आप देख नहीं पाते कि वेल्डिंग कहाँ हो रही है, कैसे हो रही है, बस ये पता अंदाजा रहता है कि हाँ चलो इस एरिया में वेल्डिंग हो रही है। और जैसा कि आपने देख ही लिया है, इसका जो इक्विपमेंट है उसके वेल्डिंग हेड के साथ में अंदर की बाजू बेयर कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है, उसके साथ बाजू में एक फ्लक्स ट्यूब होती है। और ये जो फ्लक्स ट्यूब है ये हमेशा इलेक्ट्रोड से एक कदम आगे ही चलती रहती है। यानी कि मेरा जो इलेक्ट्रोड है, मान लो वेल्डिंग इस तरफ जाने वाला है, तो कभी भी उसके आगे पहले ही ये फ्लक्स गिराती रहेगी ताकि आपको फ्लक्स की कोटिंग कंटिन्यूसली मिल सके। और इसके ऊपर एक ऊपर लगा रहता है जिसमें हमने पाउडर को स्टोर किया है और वो कंटिन्यूस सप्लाई देता रहता है।
और इसका General Setup कुछ इस तरह से होता है कि एक बाजू से तुम फ्लक्स गिरा रहे हो और दूसरी बाजू से वो रीयूज होने के लिए वापस कलेक्ट होता जा रहा है। और यहाँ पर हमारा वेल्ड इस डायरेक्शन में जा रहा है, लेफ्ट से राइट। तो पहले फ्लक्स गिरा, यहाँ पर आर्क की वजह से वेल्डिंग हुई और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पाउडर था जो यहाँ पे मेल्ट होके मिक्स नहीं हुआ वो वापस कलेक्ट हो जाएगा रीयूज होने के लिए। और इसको थोड़ा सा जूम करके देखते हैं अब कैसा होता है इसका आर्क। तो इस तरह से यहाँ पर कुछ होता है कि इतनी जाड़ी आप देख सकते हो फ्लक्स की कोटिंग है यहाँ पर, और ये मॉल्टन स्लैग जो आ रहा है यहाँ पे नीचे, ये आपका फ्लक्स और मेटल पूल दोनों का मिक्सचर होकर सूख जाता है और इसके ऊपर जो बाकी का पाउडर रह जाता है वो बाद में हम कलेक्ट कर देते हैं। और हर बार की तरह ये फ्लक्स का यही काम है कि बस ये जो मॉल्टन मेटल पूल है इसका किसी बाहर की गैस के साथ अफेयर नहीं होने देना है। और ये इसका एक दूसरे टाइप का सेटअप है जिसमें नोजल, आपका collecting nozzle, powder feeding nozzle और इलेक्ट्रोड तीनों साथ में एक ही हेड में मूव कर रहे हैं। और ये इसका सिंप्लीफाइड डायग्राम अगर आपको ड्रॉ करना हो तो। तो जैसे कि मैंने कहा यहाँ पर बेर अनकोटेड इलेक्ट्रोड यूज होगा, चलो वो बात सही है। और यहाँ पर मिग वेल्डिंग की तरह आपका वायर के फॉर्म में इलेक्ट्रोड कंटिन्यूअसली दो रोलर की मदद से फीड होता रहेगा। अब सबसे मेन बात कि यहाँ पर तुम किसी टाइप का प्रेशर नहीं लगाते, प्रेशर की जरूरत ही नहीं है क्योंकि ये फ्यूजन वेल्डिंग है। किसी भी फ्यूजन वेल्डिंग में प्रेशर की जरूरत नहीं होती मोस्ट केसेस में, और जो पहले हम वेल्डिंग देख चुके हैं उनमें भी प्रेशर की जरूरत नहीं थी। और क्योंकि यहाँ पर कंटिन्यूअसली आपका जो वेल्ड पूल है वो इस फ्लक्स के पाउडर के अंदर डूबा हुआ रहता है, ढका हुआ रहता है, तो उसकी वजह से वो एक थर्मल इंसुलेशन जैसा काम करता है। तो इससे क्या होता है कि आपका जो वेल्ड है वो एकदम धीरे धीरे ठंडा होता है और उसका जो हीट है वो अच्छे से यूनिफॉर्मली पूरे वेल्ड को मिलती रहती है उतने टाइम के लिए। और जो भी आपका फ्लक्स उसके कांटेक्ट में है वो धीरे धीरे पिघल के स्लैग की कोटिंग बना देता है, जिसे हम बाद में रिमूव कर देते हैं। और ये स्लैग भी बहुत काम करता है। क्या काम करता है कि ये जो स्लैग है ये ठंडा होने के बाद एक लेयर बना देता है जो थर्मल इंसुलेशन का काम करता है। यानी जब पाउडर था तब अच्छे से हीट सेपरेट, हीट अच्छे से पहुंचा दी वेल्ड के अंदर, और ठंडा होने के बाद जब स्लैग की कोटिंग बन गया तब उस हमारे मेटल वेल्ड जॉइंट को एकदम स्लोली कूल करता है ताकि वहां पे कोई थर्मल स्ट्रेस जनरेट ना हो जाए। हाँ, लेकिन ये प्रॉब्लम है कि क्योंकि आपका वेल्ड बहुत ही धीरे धीरे कूल हो रहा है तो उसको नीचे से कुछ सपोर्ट आपको देना पड़ेगा जब तक वो पूरी तरह से सॉलिडिफाई ना हो जाता है। तो उसके लिए हम बैकिंग प्लेट एक यूज करते हैं कॉपर या स्टील की, जो उस वेल्ड जॉइंट को जब तक पूरी तरह से वो सॉलिडिफाई नहीं हो जाता तब तक सपोर्ट दे के रखती है मॉल्टन मेटल पूल को, पाउडर को वगैरह वगैरह को।
अब ये जो पूरा सेटअप होता है इसे हम स्लोली स्लोली जहां पर वेल्ड करना है उसके ऊपर फीड करते रहते, मूव करते रहते हैं और कंटिन्यूसली इलेक्ट्रोड और पाउडर फीड होता रहता है और दूसरे साइड से एक्स्ट्रा फ्लक्स वापस कलेक्ट होता रहता है। और ये प्रोसेस जब तक आपकी जितनी लंबाई उतनी लंबाई तक इजीली आप लॉन्ग वेल्ड कर सकते हो इसमें। और ये जो अनमेल्टेड फ्लक्स होता है यानी पाउडर, उसको कलेक्ट करने का जो ट्यूब है उसको दूसरे साइड में हम वैक्यूम लगाते हैं, तो फटाफट बिना छूटे हुए सारा पाउडर आप कलेक्ट कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात इसकी ये है भैया कि इसमें एसी डीसी दोनों तुम यूज कर सकते हो तुम्हारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर ज़्यादातर, हाँ ज़्यादातर केसेस में DC with positive electrode and negative workpiece use करते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका इलेक्ट्रोड कंज्यूम होगा, तो इसलिए इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव चार्ज देते हैं मोस्ट केसेस के अंदर डीसी सप्लाई के साथ। और low carbon steel, bronze, nickel और दूसरे कुछ नॉन फेरस मटेरियल जैसे कि एल्यूमिनियम, इनकी वेल्डिंग के लिए सुपर प्रोसेस है जब भी आपको लॉन्ग वेल्ड करने हो तब। तो चलिए अब मेन मुद्दे की बात पे आते हैं कि भैया इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है, एप्लीकेशन क्या है इंडस्ट्री के अंदर इस प्रोसेस के, तो कुछ मजा आए इसके बारे में जानने का। और सबसे ज्यादा मार्क्स लेने की वस्तु तो यही है अपने लिए कि एडवांटेज डिसएडवांटेज जान लो, हो गया अपना काम। तो बात करते हैं Advantages की। तो सबसे पहली बात, क्योंकि इसमें ऑटोमेटिक फीड है और वायर फीडिंग है, तो कोई एक बहुत ही हाई प्रोडक्टिविटी वाली प्रोसेस मानी जाती है और इसमें हीट कॉन्सेंट्रेशन बहुत ही अच्छा मिलता है। और जैसे कि मैंने कहा कि वेल्ड जो डिपॉजिट होता है इसके अंदर, यानी जो इलेक्ट्रोड फीड होता है वो बहुत ही हाई स्पीड से होता है, तो आपका जो फिलर मटेरियल का काम है वो बहुत अच्छा होता है यहाँ पे, इसलिए आप थिक जॉइंट्स को इजीली बना सकते हो इसमें सिंगल पास के अंदर। और इसके अंदर ज़्यादा कुछ एज प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती, बहुत ही अच्छा डीप वेल्ड पेनिट्रेशन मिल जाता है इस प्रोसेस का। और क्योंकि ये फ्लक्स की कोटिंग यहाँ पे है तो यहाँ पे धुआं हुआ कुछ ज़्यादा नहीं उड़ता, तो इसके हमारी आंख में जलन वैसा कुछ प्रोडक्शन इक्विपमेंट की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती इसमें। और ये प्रोसेस पूरी तरह से ऑटोमेटिक किया जा सकता है। और जो हमने मिग और टिग वेल्डिंग में देखा था कि आउटडोर वेल्डिंग में बाहर से जो हवा के झोंके आते हैं उसकी वजह से आर्क अनस्टेबल हो जाता है, यहाँ पे ऐसी प्रोसेस प्रॉब्लम नहीं आती क्योंकि यहाँ पर आपका आर्क पाउडर के अंदर कवर किया गया है, तो हवा आ भी गई तो कुछ उखाड़ नहीं सकते उसका, तो आउटडोर वर्क के लिए बहुत ही अच्छी प्रोसेस मानी जाता है इसे। और सबसे खास बात, दूसरे जो वेल्डिंग प्रोसेस है उनके अंदर बहुत ही चिंगारियां उड़ती रहती है आजू बाजू, लेकिन यहाँ पर पाउडर की कोटिंग की वजह से, एक पाउडर की कोटिंग की वजह से आपकी हवा से प्रॉब्लम नहीं आती। और जो वो पाउडर मेटल के स्प्लैटर उड़ता था, जो उसकी चिंगारियां उड़ती थी, वो यहाँ पर नहीं उड़ती, ये सबसे अच्छी बात है। तो हमें प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा मिलता है इसकी वजह से।
अब बात करते हैं इसके ऑपोजिट की, यानी Disadvantages की। क्या बुराइयां हैं इस प्रोसेस में, तो चलो देखते हैं। तो पहला कि आपका जो आर्क है और वेल्ड जोन है वो ऑपरेटर देख ही नहीं पाता पाउडर की वजह से, तो उसको कंट्रोल करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम पड़ सकता है, या फिर वेल्ड कितने डीप पेनिट्रेट किया है वो जानने में प्रॉब्लम पड़ती है यहाँ पर। और क्योंकि यहाँ पर हम पाउडर वाला फ्लक्स यूज करते हैं सिर्फ, तो इसको वर्टिकल में ओवरहेड पोजीशन में नहीं कर सकते, सिर्फ और सिर्फ फ्लैट पोजीशन में ही वेल्डिंग कर सकते हैं, बाकी दूसरी जगह पाउडर ठहर ही नहीं सकता। हाँ, एक बात ये भी है कि अगर कूलिंग रेट बहुत स्लो भी हो जाती है तो भी क्रैकिंग डिफेक्ट आ जाती है। वाह, क्योंकि भले ही आपने स्ट्रेस जनरेट करने से रोक लिया, लेकिन वो जो कूलिंग रेट है वो इतनी स्लो है, उसकी वजह से ब्रिटल मटेरियल बन जाता है और इसीलिए आपका जो ग्रेन स्ट्रक्चर है चेंज हो जाता है और क्रैकिंग डिफेक्ट आ सकती है सॉलिडिफाई होने के बाद। और क्योंकि यहाँ पर इतना सारा भर भर के, बाल्टी भर भर के पाउडर फ्लक्स डालते हैं, कलेक्ट करते हैं, तो उसको हैंडलिंग करने के लिए भी इक्विपमेंट लगते हैं एक्स्ट्रा, इसलिए उसका चार्ज लगता है, कॉस्ट लगता है। तो ये डिसएडवांटेज थे इसके मेन। अब बात करते हैं इसे एप्लीकेशन की कि इंडस्ट्री में ये प्रोसेस कहाँ यूज करते हैं, कहाँ इस प्रोसेस की जरूरत पड़ जाती है। तो पहली बात तो पहले देख लेते हैं कि मटेरियल कौन से इससे वेल्डिंग होते हैं। जैसे कि मैंने कहा low carbon steel, low alloy steel, और अगर आपके पास अच्छे से फ्लक्स मटेरियल अवेलेबल है अलग अलग वेराइटी के, तो stainless steel, copper, nickel, aluminium और टिन बेस्ड एलॉयज को भी तुम वेल्डिंग कर सकते हो। लेकिन ये तो मटेरियल हुए ना, तो एप्लीकेशन किस पर है? तो जैसे प्रेशर वेसल, जैसे कि बॉयलर, स्टोरेज टैंक जो हम पहले देख चुके हैं, और structural outlines, pipe, earth moving tool, ship building, rail road construction, locomotive, यानी जो अभी तक आपने जो देखे थे ऑलमोस्ट पहले के प्रोसेसेस में एप्लीकेशन ऑलमोस्ट सब वही है एप्लीकेशन, ज्यादा कुछ नया नहीं, बस एक ये लोकोमोटिव यानी ट्रेन, रेल रोड और अर्थ मूविंग टूल एक्स्ट्रा आया है इसके अंदर। और लास्ट के मशीन पार्ट्स जो लॉन्ग लॉन्ग मशीन पार्ट है उनको रिपेयर करने के लिए भी इस प्रोसेस का यूज कर सकते हो तुम लोग। तो आज के लेक्चर के लिए तो इतना ही। आज मैं बहुत ही खुश हूँ कि किसी ने डिस्टर्ब नहीं किया, पर क्या आपको भी कुछ कमी लगी आज के लेक्चर में कि कोई डिस्टर्ब करने, कोई फालतू सवाल पूछने नहीं आया? हाँ, यानी जरूरत तो नहीं थी फालतू सवाल पूछने की, मैंने वैसे ही सब समझा दिया है इसका एस्पेक्ट। कुछ अगर आपको डाउट हो तो तुम कमेंट में पूछ सकते हो भैया। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही, और अगली बार फिर से अगर पढ़ाई का कीड़ा उछकने लगे मन में तो अपने अड्डे ओरिजिन्स e-Shala आ जाना। बाय।